दर्शकों, सोचिए कि आपको किसी बर्थडे पार्टी, किसी एनिवर्सरी या फिर किसी और पार्टी का इनविटेशन आया है, तो सबसे पहले किस खास चीज़ का आपको ख्याल दिल में आएगा? सोचिए दर्शकों। जी बिल्कुल ठीक दर्शकों, सबसे पहले अगर किसी चीज़ का ख्याल आएगा तो वो चीज़ है केक और उसके तरह तरह के फ्लेवर्स। नमस्कार दर्शकों, मैं प्रकृति मोहन ठाकुर आपका स्वागत करती हूँ हमारे आज के कार्यक्रम भोजनालय में। दर्शकों, ये कार्यक्रम एक कुकरी शो है जहां आज हम सीखेंगे केक बनाना और जानेंगे इसके तरह तरह के फ्लेवर्स के बारे में। तो दर्शकों, आज हम आए हैं होम बेकर रजनी करोल जी के घर और स्वागत करते हैं इस कार्यक्रम में।
नमस्कार जी।
बहुत बहुत स्वागत है रजनी जी आपका।
मेरा नाम रजनी करोल और मैं शिमला से ही हूँ। आज हम यहाँ पे केक बनाने के लिए आए हैं और हम केक बना के आपको दिखाएंगे।
जी रजनी जी, सबसे पहले तो आपसे यही जानेंगे कि आपने ये सीखा कहाँ है केक बनाना?
केक शादी से पहले तो मुझे बिल्कुल भी नहीं आता था। हमारे <laughs> पड़ोस में एक दीदी रहती हैं, वो बनाती थी, तो मैंने उनसे कहा कि आप कैसे बनाते हो मुझे बताओ, तो उनसे बनाना सीखा। एक बार उन्होंने बना के दिखाया तो फिर मैंने ट्राई किया, वो कब अपना पैशन बन गया कुछ पता ही नहीं लगा।
जी, क्योंकि हम देख रहे हैं कि आपने खास तरह का कोट पहना हुआ है।
वो मैं बेंगलोर गई थी, वहाँ पे मैंने केक का अपना एक कोर्स किया है वन एंड हाफ मंथ का अप्रॉक्सीमेटली, तो वहाँ से फिर ये मुझे अचीव हुआ है। वहाँ से मैंने as a chef, bakery chef करके मुझे ये कोर्स मैंने वहाँ से अचीव किया है।
जी रजनी जी देखिए, वैसे तो अलग अलग फ्लेवर्स होते हैं केक के, पर आज आप हमें कौन सा केक बनाना सिखाएंगी?
जी आज हम बना रहे हैं ब्लैक करंट एंड ब्लूबेरी का मिक्स फ्लेवर।
जी, ब्लैक करंट और ब्लूबेरी।
एंड ब्लूबेरी का।
जी आ, हम इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स डालते हैं, सबसे पहले तो यही बताइए।
केक बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या लेते हैं, ड्राई इंग्रेडिएंट्स हमेशा, and after that will go for that liquid के लिए। ये है मैदा, ये है आइसिंग शुगर, ये है आपका मिल्क पाउडर, ये है कर्ड, ये है आपका दूध और ये है तेल। केक बनाने के लिए सबसे पहले हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स इकट्ठे करते हैं, परंतु उससे पहले हम जो मेन बात है, जब हम दही से केक बनाते हैं तो एक ये बेकिंग पाउडर और ये baking soda, half spoon baking powder और हाफ स्पून बेकिंग सोडा हम कर्ड में मिलाएंगे, जिससे कि वो फर्मेट हो जाएगा और उस द, उसके बाद हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स अपना मिलाना शुरू करेंगे।
जी तो दर्शकों, ये देख लीजिए आप, ये हमने कर्ड में मिलाया है बेकिंग पाउडर और
बेकिंग सोडा, और जिससे कि आप देख देख रहे हैं कि कर्ड के अंदर फर्मेंटेशन स्टार्ट हो गई है।
बेकिंग सोडा।
इन बिटवीन इसके अंदर हम क्या करेंगे, सारा के सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स, ये मैदा, ये आइसिंग शुगर
जी।
और ये तीसरी चीज़ है मिल्क पाउडर। हमने इन सबको एक साथ मिक्स कर दिया है इस तरह से। अब जैसे कि आप देख रहे हैं दही इसके अंदर फॉर्मेट हो गया है। सो अब हम क्या करेंगे, दही को भी इसके अंदर ही डालेंगे। दही के बाद अब हम इसमें दूध डाल रहे हैं और फिर हम डाल रहे हैं तेल। तेल की बजाय आप इसके अंदर मक्खन भी यूज़ कर सकते हैं, पर मक्खन जो है वो बिना नमक वाला होना चाहिए। मिक्स करेंगे। ये जिनके पास ये वाली मशीन नहीं है वो ये हाथ से करने के लिए, होम बेकर्स के लिए ये यूज़ किया जाता है, परंतु मेरे पास ये मशीन है, मैं दो मिनट के लिए इसको हाथ से मशीन में ज़रूर घुमाऊंगी।
तो दर्शकों, हम देख सकते हैं कि काफ़ी एक अच्छा सा मिश्रण तैयार हो गया है।
केक का बैटर हमारा रेडी है बिल्कुल। ये देखिए, मैं अपना केक का सारा बैटर इसके अंदर डाल रही हूँ। अब देख सकते हैं कि ये कितना स्मूथ है।
आपने ये जो डो बनाया है, ये कितने लोगों का केक बन रहा है?
जी। ये कम से कम दस लोगों के लिए, एक किलो केक जो है दस लोगों के लिए तैयार हो रहा है ये।
जी।
अब ये जाएगा अपना अवन के अंदर थर्टी फाइव से थर्टी मिनट्स के लिए, ठीक है। और उसके बाद फिर हम आपको केक बना के उसके ऊपर आइसिंग करके दिखाते हैं।
देखिए, जैसे होम बेकर्स होती हैं, महिलाएं होती हैं, कई महिलाएं ऐसी भी होंगी जिनके पास अवन्स नहीं हैं, तो वो किस तरह से अपना केक तैयार कर सकती हैं?
बिल्कुल। तो उसके लिए एक बहुत ही आसान तरीका है। आप जैसे मैंने अवन को प्री हीट के लिए रखा है, आप कुकर को जो घर पे ही आपके अवेलेबल होते हैं, अब उनको प्री हीट करने। प्री हीट मतलब केक को अंदर, बैटर को अंदर रखने से पहले कम से कम वो पंद्रह से बीस मिनट के लिए बहुत गर्म होना चाहिए और बहुत ध्यान से, हाथ भी जल सकता है, केक बहुत ध्यान से अंदर रखना है, नहीं तो फिर मुझे याद करेंगे कि हाँ छाले पड़ गए हाँ तो मैं बताया था, तो वो भी बहुत ध्यान से।
जी। जी।
रखना है।
आपने कुकर का तो बता दिया कि कुकर 15 से 20 मिनट उसको गर्म करना पड़ेगा पहले।
जी जी। वैसे लोगों के पास माइक्रोवेव भी होते हैं तो माइक्रोवेव पे कन्वेक्शन मोड आता है।
जी।
तो अब कन्वेक्शन मोड जब आप यूज़ करते हैं तो कन्वेक्शन मोड पे भी आप प्री हीट हो जाता है 180 डिग्री पे रहता है तो 30 टू 35 मिनट्स आप उस पर रख सकते हैं। एंड सेम अवन के अंदर भी आप उसको अपना क्या कहते हैं टेम्परेचर 60 टू 80 के बीच में, it depends कि आपका अवन कौन से ब्रांड का है।
जी।
तो मेरा तो 180 डिग्री पे रहता ही रहता है, ऊपर वाला रॉड 180 और नीचे वाली 200 पे रहती रहती है।
जी। जी। हम देख रहे हैं ये केक जो कि रजनी जी ने पहले से ही निकाल के रखा था। एक केक तैयार होने के लिए एक केक आपके पास यहाँ पर मौजूद है। तो रजनी जी अब आप हमें बताइए कि इसमें आप आइसिंग कैसे करेंगी?
बिल्कुल जी, अब ये केक है, सबसे पहला स्टेप तो मैं इसको केक को इसमें से डीमोल्ड करूँगी, उसके बाद इसकी कटिंग होगी, फिर इसके ऊपर होगी आइसिंग।
जी।
ठीक है जी,
जी।
ठीक है जी। बहुत इजी तरीका है केक कटिंग करने का। आज तक आपने केक देखे होंगे, टर्न टेबल पे जा रहे हैं और ऐसे कट हो रहे हैं, बट एक बहुत ही आसान तरीका है केक कटिंग का, और वो है केक को ऐसे रखेंगे हम।
जी।
ये मेरे पास वन वन इंचेस की दो रॉड्स हैं, उसको हम ऐसे लगाएंगे और आपका नाइफ़, आपका हाथ यहाँ आना चाहिए।
जी।
This is a one, ये एक लेयर है एकदम बिल्कुल neat and clean. This is other layer, one more layer, और ये हमारी लास्ट, ये आप थर्ड, जो ये वाला पार्ट है हम इसको सेंटर में कर लेंगे, बीच में रखेंगे।
जी। जी।
केक हमारा रेडी है। केक के लिए जो मेन अब जो पार्ट रहता है वो रहता है आइसिंग का, तो अब हम इस पर करेंगे आइसिंग।
जी।
उसके लिए मुझे क्या चाहिए, क्रीम। ये वैसे ये क्रीम बिल्कुल आइसक्रीम जैसी होती है, पत्थर की तरह ये वैसी रहती है, पर मैंने इसको केक बनाने से पहले इसको थॉ करना, मतलब इसको थोड़ा सा मेल्टिंग पोजीशन में मैंने इसको लाके ऑलरेडी रखा हुआ है।
जी। जी।
तो हम ये करेंगे। वैसे तो मेरे पास फिर से वही मशीन है, मैं हाथ से ही करूँगी, मशीन से ही करूँगी, पर जिनके पास नहीं है तो हैंड बीटर्स आते हैं, तो हैंड बीटर से आप इसको कर सकते हैं।
जी।
वो मतलब थोड़ा इकोनॉमिकली भी ठीक रहता है, सब तरीके से वो सही रहता है।
जी।
ये दोबारा मेरी क्रीम ये जारी है आ, अपना बीटिंग के लिए।
जी। ये यहाँ पर ये क्रीम बीच हो रही है।
जी, ये आ, क्रीम एक सर्टन स्पीड पे जाएगी जिस पे मैं इसको बीट करती हूँ, और ये एक ही स्पीड पे बीट होगी। स्टीफ पिक्स जो इसकी आएंगी उससे पता लग जाएगा कि हमारी क्रीम विप हो गई है, अब क्रीम विप हो रही है।
जी।
ये तो हमारा व्हिपिंग का काम हो गया। अब अगला चरण यानी कि नेक्स्ट स्टेप वो क्या होगा?
अब आप देख सकते हैं कि जब हमने क्रीम डाली थी वो कितने लिक्विड फॉर्म में थी।
जी।
अब देखिए आप, जब ये क्रीम इसके ऊपर आ जाए विस्क के ऊपर, तो आप समझिए कि ये आपकी क्रीम हो तैयार हो चुकी है।
जी। तैयार हो गई। जी।
बहुत ज़्यादा, बहुत पत्थर भी नहीं होनी चाहिए कि ओवर व्हिपिंग नहीं होनी चाहिए और कम भी नहीं रहनी चाहिए, लिक्विड फॉर्म में भी ये नहीं रहनी चाहिए।
जी।
अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है, हम इसको आइसिंग करेंगे केक को। तो ये मेरी दोबारा से मेरी साथी, मेरी बॉटल, लोग इसके अंदर यूजुअली क्या करते हैं, मतलब और बेकर्स इसके अंदर थोड़ा सा शुगर डाल देते हैं और वाटर के साथ डिल्यूट कर देते हैं, बट मैं सिंपल वाटर यूज़ करती हूँ।
जी।
रीज़न ताकि केक बहुत ज़्यादा स्वीट ना हो जाए, केक में बहुत मिठास ना हो जाए।
जी।
लोग हेल्थ कॉन्शियस हैं, केक भी खाना है, मीठा भी नहीं चाहिए, तो ये <laughs> स्पेशली उस चीज़ के लिए।
जी, बिल्कुल। जी।
सो, हम ऐसे इसको डालेंगे। ये भी आइसिंग के लिए यूज़ पाइपिंग बैग या क्लोज़ होता है वैसे आगे से यूजुअली।
जी।
हम इसको कट करके
अच्छा, तो आप ये क्रीम अब इसमें डालेंगे। जी।
क्रीम मैं इसमें डालने जा रही हूँ और फिर हम केक के अंदर आइसिंग करेंगे। ये देखिए, इस तरीके से क्रीम लगाने से केक के अंदर की जो लेयर पे क्रीम है वो बहुत ज़्यादा नहीं लगती।
जी।
जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि हम इसको दो फ्लेवर्स में कर रहे हैं और मेरे पास थ्री लेयर केक की है, तो इसमें हम पहला फ्लेवर डाल रहे हैं ब्लूबेरी।
जी।
ये फिलिंग मार्केट में अवेलेबल है और आप अपने आप भी घर पे बना सकते हैं।
जी।
इसको हम स्प्रेड कर देंगे ऐसे।
तो जो भी हमारे दर्शक ये देख रहे हैं उन्हें ये लग रहा होगा कि ये कितना आसान है करना, और रजनी जी ने काफ़ी आसान करके हमें बताया है ये।
ये अब हमारी एक और लेयर, अगेन उसके अंदर हमने पानी डालना है ऐसे।
जी।
एक किलो केक के अंदर तकरीबन 200 से 250 ग्राम क्रीम आप नाप तोल के ही डालें तो वो परफेक्टली एक किलो केक के लिए ही जाएगी।
जी। 200 से 250 ग्राम।
हाँ जी, ये जी आपका हमारा सेकंड लेयर हो गया जी।
जी।
ये हमने ब्लैक करंट फ्लेवर डाला है और अब मैं ब्लैक करंट फ्लेवर के क्रंचेस भी डाल लूँगी।
जी।
इसको ऐसे स्प्रेड कर सकते हैं हम।
ये हमारी लास्ट लेयर थी, हमने इसको भी स्पॉन्ज किया, इसके अंदर भी हमने पानी डाला है, ठीक है जी।
जी।
अब मैं इसको दो कलर्स के साथ डेकोरेट करूँगी, पिंक और वाइट के साथ, ठीक है।
जी।
तो यहाँ पे मेरा कलर जो कि मेरे बाउल में, ये भी मार्केट में इजीली अवेलेबल है,
जी।
ये मैंने इसको मिक्स किया है। मैं पूरा मिक्स नहीं करूँगी क्योंकि मैं उसको शेड्स में बनाने जा रही हूँ केक को।
जी जी।
ऐसे ये कलर दोबारा से पाइपिंग बैग में ये जाएगा ऐसे। मैंने थोड़ा वाइट लिया है, थोड़ा पिंक लिया है
और इससे इसकी शेड आएगी।
जी। और अब हम इसको ऐसे केक पे लगाते जाएंगे, जिससे जो क्रीम है केक पे वो बिल्कुल नपी तुली लगती है।
जी।
और लोग कहते हैं क्रीम कम खानी है, क्रीम कम खानी है, तो वो चीज़ भी नहीं रहती है, ठीक है जी।
जी। तो दर्शकों, ये दिखने में भी बहुत ही खूबसूरत लग रहा है हमें, पिंक और वाइट की एक शेड के साथ। तो ये खाने में भी बहुत टेस्टी होगा, मुझे पूरा यकीन है।
और ऐसा नहीं है कि केक के अंदर आप पाइनएप्पल बना रहे हो तो उसका कलर बाहर से येलो ही, ऐसा नहीं है। आप पाइनएप्पल फ्लेवर के साथ भी कोई भी कलर केक के बाहर दे सकते हैं
जी। जो भी आपको कलर पसंद है तो वो आप केक के बाहर कलर दे सकते हैं। रजनी जी, जो ये आपने इसमें आइसिंग में जो ये क्रीम में कलर यूज़ किया है, वो आपने कितना कलर यूज़ किया है, कितना करना चाहिए कलर यूज़?
जी। इट डिपेंड्स कि आपके पास कलर कौन सा है। जैसे मेरे पास ये जेल कलर है तो मैंने इसकी टू से थ्री ड्रॉप्स ली है, और बाकी आपके कस्टमर के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अगर वो चाहता है थोड़ा डार्क चाहिए तो उसके अंदर फिर आप डार्क कलर्स डाल सकते हैं।
जी। जी। जी।
मैंने लाइट रखा है क्योंकि मुझे मतलब पर्सनली लाइट कलर्स ज़्यादा अच्छे पेस्टल।
जी, क्योंकि आपने बूंदों के हिसाब से वो कलर यूज़ किया है।
हाँ जी, तीन बूंदे, तीन बूंदे मैंने मुश्किल से ली हैं इसके अंदर।
जी। जी, तो मतलब किसी को डार्क कलर चाहिए तो वो चार पांच बूंदें ले सकता है एक्स्ट्रा।
तो हाँ हाँ, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जा सकती है। जी जी जी।
जी।
अब हम केक को बिल्कुल स्मूथ रेडी कर रहे हैं, फाइनल टच आप कह सकते हो कि हम दे रहे हैं।
जी।
रजनी जी, आप किसे क्रेडिट देना चाहेंगी जो आपने ये स्टार्टअप किया और एज करियर आप इस फ़ील्ड में आगे बढ़ी हैं?
यस यस बिल्कुल बात। वैसे तो मेरी ज़िंदगी के अंदर बहुत सारे लोग इसके पीछे जुड़े हैं।
जी।
मेरी बड़ी वाली बेटी की मैम, उसका बर्थडे केक बनाना था तो उन्होंने मुझे कहा कि एक केक बनाना है, आप बना कि बेटी का आपकी का बर्थडे हमने सेलिब्रेशन करना है स्कूल के अंदर, कि आप केक दे दो।
जी।
मैंने कहा मैं तो बाहर से नहीं दूँगी। कहते क्यों? देखिए क्योंकि मैं खुद बनाती हूँ। तो उन्होंने कहा आप खुद बनाते हो कि फ़ोटोज़ दिखाओ।
जी।
फिर मैंने मैम को फ़ोटोज़ दिखाई, then she said कि बहुत अच्छी बात है, आप इसको एज अ प्रोफेशन क्यों नहीं स्टार्ट करते हो। थोड़ा सा बूस्टअप उसका था, उनका बिल्कुल रहा है मुझे।
जी।
हाँ, एक और मेरे हस्बैंड, मेरी पूरी फैमिली, कि जब मैं बेंगलोर गई तो मेरे husband one and half month अपना काम छोड़ के is the only person जो मेरे साथ गए थे।
जी।
सारा क्रेडिट मेरे हस्बैंड मिस्टर रोहित करोल को डेफिनेटली जाता है। और मेरी फैमिली जिन्होंने सपोर्ट किया, जिन्होंने पीछे से बिजनेस संभाला, जो सब छोड़ के वो <laughs> गए थे।
जी। जी। अब हम आपसे जानेंगे कि जो इसमें आप इसकी जो डेकोरेशन करेंगी वो आप किस तरह से करेंगी और कितनी आसान या फिर कितनी मुश्किल होती है इसकी डेकोरेशन?
जी। सब कुछ बहुत आसान है, प्रैक्टिस करने से सब कुछ बहुत आसान हो जाता है।
जी।
वैसे तो मैं इस केक को ऐसे भी छोड़ सकती हूँ, बिल्कुल प्लेन, इसके साथ मैं फ्लावर्स बना के, बट मेरे पास ये है एक, इसे कोम बोलते हैं, तो मैं इसको यूजुअली आप लोगों ने डिज़ाइन बहुत देखा होगा, ये दैट्स it,
जी। जी। ये देखिए कितना मतलब सिर्फ एक बार ऐसे घुमाया और कितना खूबसूरत हो गया ये केक।
ठीक है जी।
मुझे बहुत मज़ा आ रहा है ये सब कुछ देखने में।
<laughs> अब लोग एक चीज़ बहुत केक के अंदर बहुत लाइक करते हैं, वो होते हैं फ्लावर्स।
जी बिल्कुल।
फ्लावर्स बहुत लग, अच्छे लगते हैं। अब मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा लाइक केक मेरा लाइट कलर का है तो मैं फ्लावर्स जो है डार्क कलर, मैं ये एजेस क्लीन कर सकती हूँ, मैं इसलिए नहीं कर रही क्योंकि मुझे इसके ऊपर फ्लावर्स बनाने हैं। सो, हम बना रहे हैं रोज़ेस केक के ऊपर। रोज़ेस बनाने के लिए एक नोज़ल आती है, नोज़ल्स का पूरा सेट आता है, ये केक के लिए ही यूज़ किए जाते हैं।
जी।
तो मैं इस नोज़ल से इस पर डिज़ाइन बना रही हूँ। मेरी तरफ से बिल्कुल तैयार है। अगर यहाँ कुछ डाल दूँ, यहाँ कुछ डाल दूँ, बहुत ओवर हो जाता है, क्रीम बहुत ज़्यादा हो जाती है केक के अंदर।
जी। जी, जी।
सो, कुछ नहीं ज़्यादा, एक डेकोरेशन मार्केट में इजीली अवेलेबल होती है। तो मैं थोड़े से वाइट पर्ल्स ले रही हूँ, यस, और मैं इसके ऊपर ऐसे डाल दूँगी।
जी।
एंड फिर आप एनिवर्सरी लिख सकते हैं फ्री हैंड, तो आप एनिवर्सरी लिख सकते हैं, बर्थडे लिख सकते हैं, अदरवाइज़ आप यहाँ पे एक टैग लगा सकते हैं हैप्पी बर्थडे या एनिवर्सरी का।
तो दर्शकों देखिए, ये थोड़े से पर्ल्स इसमें पड़े और इसकी केक की शोभा और भी ज़्यादा बढ़ गई। इस प्रोफेशन को एज स्टार्टअप जो और भी होम बेकर्स हैं, जो गृहिणियाँ हैं, कि इसको स्टार्ट कर सकती हैं और अगर वो स्टार्ट कर सकती हैं तो किस किस तरह से या किस किस तरह के चैलेंजेस वो उनको फेस करने पड़ते हैं या कितनी आसानी से किस तरह से ये कर सकते हैं?
जी जी। जी बिल्कुल, स्टार्टअप इसका बहुत अच्छा है और बहुत ही ज़्यादा।
जी।
सबसे पहले तो आप अपनी फैमिली को टाइम दे रहे हो, आप अपने बच्चों को टाइम दे रहे हो और दूसरी बात आप घर से काम कर रहे हो, ठीक है जी।
जी।
एक और बात, इस काम को करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल, आपको बहुत ज़्यादा पैसे लगाने की ज़रूरत नहीं है, एक छोटे से अमाउंट से आप इसको स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है जी।
जी।
थर्ड, इसको आपको अपना बिजनेस चलाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, दो केक्स, तीन केक्स, चार केक्स अपने फ्रेंड सर्कल में देने पड़ेंगे, बताने पड़ेंगे।
जी।
और it's a very good, बहुत अच्छी चीज़ है। घर से आप स्टार्टअप कर रहे हो, अपनी फैमिली को देख रहे हो, अपने बच्चों को देख रहे हो और आपका एक अपना नाम बन रहा है, एक वो बहुत ज़रूरी है।
जी, बिल्कुल। रजनी जी, देखिए ये तो हमने स्टार्टअप की भी बात कर दी, लेकिन आजकल या फिर कह लीजिए कि हाइजीन ना सिर्फ आजकल, ये पहले भी आगे भी ये बहुत ज़रूरी है, तो हाइजीन इसमें किस तरह से रखी जा सकती है?
जी। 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 हाइजीन, सबसे पहली बात तो आप घर पे केक बना रहे हैं, आपको दस केक एक बारी में नहीं बनाने हैं, आपको एक एक केक बनाना है तो आपका पूरा फोकस वहीं रहता है।
जी। जी। जी।
अब जब घर पे बना रहे हो तो सारी चीज़ें आप अपने तरीके से व्यवस्थित कर सकते हैं, ठीक है।
जी।
हर एक चीज़ को आप उस हिसाब से ले सकते हैं, अपने हिसाब से देख सकते हैं, कर सकते हैं। तो हाइजीन तो घर पे मुझे लगता है बाहर के उससे ज़्यादा रहती हैं।
कंपैरेटिवली ज़्यादा अच्छे से
तभी आपको ग्लव्स, अब हंड्रेड टाइम्स आप जाते हो, हाथ धोते हो, हंड्रेड टाइम्स आपको छोटी छोटी चीज़ें हाथों में लगती रहती है, तो आपको हंड्रेड टाइम्स आपको वो करना पड़ता है। तो घर पे मुझे लगता है ज़्यादा हाइजीनिक है क्योंकि आपको एक ही केक बनाना है।
केक बनाना है। ज़रा से ये पर्ल्स डालने से केक की खूबसूरती और भी ज़्यादा बढ़ गई है। तो रजनी जी, अब मुझसे तो बिल्कुल भी इंतज़ार नहीं हो रहा है इतना खूबसूरत केक देख के। आ, मेरा दिल कर रहा है कि मैं इसको खाऊं, तो क्या आप मुझे <laughs> ये केक खिलाएंगी?
यार ज़रूर ज़रूर, बिल्कुल जी, बिल्कुल जी, बिल्कुल।
जी। तो दर्शकों, मुझे तो ये लग रहा है कि मैं किसी बर्थडे पार्टी में या किसी एनिवर्सरी में यहाँ पर आई हूँ। और ये देखिए, और इसका एक मुख्य आकर्षण है ये केक, और जो कि बहुत दिखने में भी बहुत खूबसूरत है और खाने में अब देखते हैं, मुझे यकीन है कि खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी होगा। हम्म, वाह रजनी जी, ये एक बहुत ही टेस्टी केक है और मैं सच में कह रही हूँ कि मैंने किसी भी दुकान पर जो भी मैंने ख़रीद के केक खाया है, इतना टेस्ट मैंने कहीं नहीं पाया।
Thank you
इसमें देखिए चीनी भी एक बहुत ही सधी हुई मात्रा में है, क्रीम भी बहुत ज़्यादा हैवी मुझे नहीं लग रहा है। और इसकी ख़ास बात यह है कि देखिए रजनी जी, मैं वेजिटेरियन हूँ और मैं अंडे नहीं खाती हूँ, तो देखिए इस केक की एक ख़ास बात यह है कि इसमें अंडे नहीं हैं।
जी जी।
ये एक एगलेस केक है जो कि अ, मतलब अब तक मैं तो ये मानती थी और अ, मेरे सर्कल में बहुत लोगों की ये धारणा है कि जो भी हम बाज़ार से कोई भी बेक्ड चीज़, चाहे वो केक है, चाहे वो बेक्ड बिस्किट्स हैं, कुछ भी हैं, तो वो एगलेस हमें नहीं मिल सकते।
हम्म। जी बिल्कुल।
तो आपके इस केक को देखकर हमने ये देखा जी बिल्कुल बिल्कुल मैं वही कहने वाली थी कि हमारी धारणा ज़रूर बदली है कि एगलेस केक भी अवेलेबल हैं और सच में रजनी जी ये बहुत ही टेस्टी है।
<laughs> आपकी धारणा ज़रूर बदली होगी। जी। धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद।
तो दर्शकों, ज़िंदगी में स्वाद बहुत ज़रूरी है और उसी स्वाद की मलिका है बे, होम बेकर रजनी करोल। तो रजनी जी, आपका हमारे इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so
और मैं ये केक ज़रूर, मेरा दिल कर रहा है कि मैं आज ही जाकर ये बना लूँ घर जाकर।
<laughs> जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो दर्शकों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा आज का ये कार्यक्रम पसंद आया होगा। अगले अंक में फिर से आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।